हेलो स्टूडेंट्स, ट्रिपल सी के लिए हम लोग एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें 500 क्वेश्चन होंगे और 100 वीडियोस छोटे-छोटे बनाए जाएंगे जिसमें हर वीडियोस में 5 क्वेश्चन हुआ करेंगे, ऑब्जेक्टिव हुआ करेंगे और बाद में उन क्वेश्चंस के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आज का पहला वीडियो है, तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, किसी नेटवर्क सिस्टम में जुड़े हुए पर्सनल कंप्यूटर को कहा जाता है। तो ए बी सी डी ये हमारे ऑप्शन है, इसमें हमें टिक करना है और आपको हम 5 सेकंड देते हैं सोचने के लिए। आप भी सोचिए और फिर हम आपको 5 सेकंड बाद आंसर इसका बताएंगे। तो इसका आंसर सी है। तो इसका आंसर सी है, मतलब कि वर्क स्टेशन। तो वर्क स्टेशन क्या होता है हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। तो ये आप देख रहे होंगे जिस प्रकार से डेल का हमारा टी छप्पन सौ है, इसमें जियोन प्रोसेसर लगा हुआ है, बत्तीस जी बी रैम है, चार टी बी हार्ड डिस्क है और इसमें दो सौ छप्पन G B S S D लगा हुआ है। एनवीडिया का इसमें दो जी बी का ग्राफिक्स कार्ड भी लगाया हुआ है, विंडोज 10 पड़ा हुआ है। इधर अगर हम गौर करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है work station PC usually have specialized components that were designed to handle heavy computational और ग्राफिकल टास्क। ग्राफिकल प्रोडक्शन में अगर हम देखेंगे तो ये computer two B, two D, three D image और एनिमेशन बनाने के लिए डिजाइन किए गए हैं। सर्वर मल्टी कोर सीपीयू आधारित सिस्टम है, मतलब इसके अंदर एक प्रोसेसर नहीं, इसके अंदर दो प्रोसेसर होते हैं, एक साथ दोनों वर्क करते हैं। कई मामलों में अनिश्चित काल तक चलने वाले, मतलब कि ये कंप्यूटर्स क्या होते हैं कि लगातार चलते रहते हैं, साल साल भर अगर इनको लगातार चलाया जाए तो इस तरह से डिज़ाइन किए गए होते हैं कि ये ही ज़्यादा हीट इनमें नहीं आता और ये चलते चलते बंद नहीं होंगे। नॉर्मल कंप्यूटर क्या होगा कि चलते चलते बंद हो जाएंगे जब ज़्यादा चलाएंगे। जटिल कंप्यूटेशनल कार्यों को संभालने के लिए डिज़ाइन किए गए, स्पेशली ये हैवी, जैसे कि पहले भी यहाँ पे दिखा हुआ दिखा हुआ है, हैवी कंप्यूटेशनल, वही बात आ रही बार बार। और अब हम इसके लागत या कॉस्ट के बारे में जान लेते हैं। अधिकांश व्यावसायिक पीसी की लागत बीस हजार रुपये से शुरू होकर पचास हजार के बीच में ही होती है, थोड़ा बहुत दस पाँच हज़ार इधर उधर। जबकि ये एक वर्क स्टेशन जो होता हमारा होता है, इसकी शुरुआत ही डेढ़ लाख रुपए से होती है और लगभग तीन लाख के बीच में होती है, एवरेज डेढ़ से तीन लाख के बीच में होती है, ऊपर भी ये लोग जा सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जानते हैं कि वर्क स्टेशन कंप्यूटर क्या होते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है रैम मेमोरी क्या है, तो read only, write only, volatile और द्वितीयक मेमोरी।
इसमें क्या हो सकता है, इसके लिए भी हम आपको पाँच सेकंड का टाइम दे रहे हैं, आप सोच लीजिए और फिर हम आपको आंसर इसका बताएंगे। तो इसका आंसर सी है, वोलेटाइल। तो रैम ही रैम वोलेटाइल मेमोरी है। तो वोलेटाइल मेमोरी क्या होती है ये हम डिटेल्स में जानेंगे। वोलेटाइल मेमोरी उस मेमोरी को कहा जाता है जो अस्थायी रूप से अस्थायी होती है। इस प्रकार की मेमोरी में जब तक लिखा या पढ़ा पढ़ा जा सकता है तब तक सिस्टम बंद ना हो। अर्थात एक बार सिस्टम किसी कारणवश बंद हो गया, लाइट चली गई, मान लीजिए लाइट चली गई या किसी भी सिस्टम डायरेक्ट बंद हो गया, तो आपने जो भी प्रोग्राम खोल रखा होगा सारा डाटा आपका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा अगर आपने हार्ड डिस्क में उसको सेव नहीं किया है। वोलेटाइल मेमोरी का सबसे अच्छा उदाहरण रैम है। रैम और रैम का जो फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। कंप्यूटर में प्रोग्राम को वर्किंग स्पेस प्रदान करता है। जो रैम हमारा होता है वो कंप्यूटर में जब हम कंप्यूटर ऑन कर रहे होते हैं तो हमारे सारे कई सारे प्रोग्राम चल रहे होते हैं, तो ये सारे के सारे प्रोग्राम हमें रैम में ही चल रहे होते हैं। अगर रैम नहीं होगी तो सारे प्रोग्राम नहीं चल पाएंगे। यह एक प्रकार की अस्थायी मेमोरी होती है। जब हम कोई एप्लीकेशन कंप्यूटर में चलाते हैं तो वह चलते चलते रैम का ही प्रयोग करती है, सारे के वही बात है। कंप्यूटर में कम रैम होने की वजह से प्रोग्राम जो होते हैं उनको पर्याप्त स्पेस नहीं मिल पाता है, इसलिए कंप्यूटर कभी कभी हैंग होने की भी समस्या आ जाती है। रैम कई प्रकार के होते हैं, तो जैसे कि इसमें D D R, D D R two, D D R three और आज के कल के प्रचलन में जो नई सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो D D R four RAM. RAM के जो बीच के जो हमारे कट होते हैं, तो हर रैम में जैसे कि डी डी आर वन है तो इसका जो कट होगा वो अलग होगा, डी डी आर टू होगा तो उसका कट थोड़ा सा इधर कहीं और ज़्यादा होगा, और थ्री होगा तो इसका अलग होगा, और फोर होगा तो अलग होगा। यानी रैम के जो कट होते हैं इन कटों से हम पहचान लेते हैं कि ये रैम हमारी डी डी आर वन है या टू है या थ्री है या फोर है। इस समय जो लेटेस्ट कंप्यूटर आ रहे हैं, यानी आज 2022 में अगर कोई कंप्यूटर खरीदेंगे तो उन सभी में डी डी आर फोर ही रैम आएगी, डी डी आर फोर रैम आएगी। और डी डी आर अगर फोर रैम है तो डी डी आर फोर मदरबोर्ड भी होना चाहिए। और जब मदरबोर्ड जब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होगा तो उसमें प्रोसेसर भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के। तो रैम, प्रोसेसर और मदरबोर्ड ये तीनों एक ही ईयर के होते हैं, एक ही आपस में सपोर्ट करने के लिए बनाए जाते हैं। प्रोसेसर को ध्यान में रख के मदरबोर्ड बनाया जाता है और मदरबोर्ड को ध्यान में रख के रैम बनाई जाती है। तो ऐसा नहीं होता है कि किसी भी मदरबोर्ड में कोई भी रैम लग जाएगी। अगर D D R three motherboard है तो डी डी आर थ्री ही रैम हमें वहाँ पे लगानी पड़ेगी। तब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे ऑप्शंस हैं मल्टी यूज़र, महंगा है, कमज़ोर सुरक्षा सिस्टम या सिंगल यूजर। तो इसका आंसर क्या होगा, इसके लिए भी हम आपको पाँच सेकंड देते हैं। हमारा टाइम शुरू हो गया है, आप सोच सकते हैं तब तक।
और हमारा आंसर है ए, मतलब Linux operating system multi user है। तो मल्टी यूज़र है हम लोग जान गए हैं, लेकिन और भी इसके बारे में जानेंगे हम डिटेल्स में। तो लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कंप्यूटर और यूज़र के बीच इंटरफेस की तरह कार्य करता है, मतलब ब्रिज की तरह काम करता है। यूज़र और हार्डवेयर के बीच में एक ब्रिज का काम करता है या इंटरफेस का काम करता है। इसका आविष्कार लीनियस इन्होंने किया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, इनकी जो इसका जो आविष्कार किया था इन्होंने किया था। लाइनक्स एक ऑपरेटिंग लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका मतलब यह है कि इसका इस्तेमाल कोई भी फ्री में कर सकता है, फ्री में कर सकता है और साथ में इसको मॉडिफाई भी कर सकता है। और ओपन सोर्स का मतलब यही होता है कि आप इसको फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जबकि विंडोज़ एक क्लोज ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। देखिए जो जैसे कि हमारा कंप्यूटर है, हमारा कंप्यूटर नॉर्मल हम खरीदते हैं तो उसमें विंडोज़ सेवन पड़ा होता है, विंडोज़ एट पड़ा होता है, विंडोज़ टेन पड़ा होता है, अभी लेटेस्ट में विंडोज़ एलेवन आया हुआ है। तो विंडोज़ की ही तरीके हमारा लाइनक्स भी ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो विंडोज़ में क्या होता है, विंडोज़ की जो कंपनी है वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के जो संस्थापक हैं वो बिल गेट्स हैं। तो जो बिल गेट्स हैं इनकी एक कंपनी है जो सॉफ्टवेयर दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है, वो है माइक्रोसॉफ्ट, और माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम बनाती है जो विंडोज़ वर्जन से आते हैं। इनमें क्या होता है कि ये एक प्रकार से क्लोज सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, अर्थात इसको आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, कंपनी आपको जो देगी वही आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और दूसरा जो लाइनक्स होता है ये एक प्रकार से पूरी तरीके से क्या है, फ्री है। ये जो साइंटिस्ट थे या जो भी इनके आविष्कारक थे उन्होंने सभी के लिए फ्री में एक ऑपरेटिंग सिस्टम उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया। और इस इसके बारे में जैसे कि आप जान रहे हैं कि ये एक ओपन सोर्स है, इसको हम बाद में मॉडिफाई भी कर सकते हैं। मान लीजिए कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसमें कहीं क्लॉक है और आपको क्लॉक नहीं पसंद आ रहा है, तो आपको थोड़ी सी भी अगर प्रोग्रामिंग आती है तो उस क्लॉक को चेंज करके उसमें और अच्छी डिज़ाइन की क्लॉक लगा सकते हैं। लेकिन वो तभी है जब कोई सॉफ्टवेयर ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होगा। अगर विंडोज़ का कोई ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है, कोई सेटिंग है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आप समझ जाइए कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है। शुरुआत में लाइनक्स को केवल पर्सनल कंप्यूटर के लिए ही बनाया गया था, परंतु बाद में इसका इस्तेमाल सर्वर, मेन फ्रेम कंप्यूटर और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में हो, कंप्यूटर में होने लगा। इसके अलावा लाइनक्स का इस्तेमाल राउटर, कार, टेलीविज़न, टीवी, जितने भी छोटे छोटे गैजेट्स आ रहे हैं इनमें सभी में लाइनक्स का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको यूज किया जा रहा है। आजकल एंड्रॉयड में भी लाइनक्स कर्नल का प्रयोग किया जाता है। लिनक्स सबसे तेजी ग्रो होने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसका इस्तेमाल आजकल स्मार्ट वॉच से लेके सबसे छोटे से छोटे से लेके बड़े से बड़े तक गैजेट्स में किया जा रहा है। मतलब स्मार्ट वॉच तो छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा सुपर कंप्यूटर तक में हो रहा है। दूसरे शब्दों में तो कहें तो लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर सिस्टम के हार्डवेयर और रिसोर्सेज को मेंटेन करके रखता है। इसके अलावा यह हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में कम्युनिकेशन करने में भी मदद करता है। तो हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए चलेंगे।
हमारा चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रोम के प्रकार है? तो इसमें हमारे चार ऑप्शन आ रहे हैं, P ROM, E P ROM, E E P ROM, ये सभी। तो इसका क्या आंसर होगा ये आप पाँच सेकंड के अंदर सोच सकते हैं। टाइम आपको मिला हुआ है पाँच सेकंड का, और आप आंसर होगा डी, यानी कि ये सभी प्रकार की ये रोम के प्रकार हैं। तो इसको हम डिटेल्स में जानते हैं। देखिए रोम आप देख लीजिए, इस तरह की रोम होती है, रैम और रोम। रोम अभी आपने पहले देखी थी और ये होती है रोम। रोम अलग है और रोम, रैम अलग है और रोम अलग है। तो वो होता है उसका, रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। समझ लेते हैं, जब भी हमारा कंप्यूटर ऑन होता है तो उसमें कुछ ज़रूरी मशीनी स्तर के कार्य करने होते हैं, जिन्हें माइक्रो प्रोग्राम के रूप में सेमीकंडक्टर चिप्स में स्टोर पहले से ही रहते हैं। ये चिप्स सिर्फ पढ़े जाते हैं। जब हमारा कंप्यूटर काम कर रहा होता है तो वो इन्हीं रोम से अपना प्रोग्राम उसे क्या क्या करना है वो इसको पढ़ता है, यानी इसलिए रीड ओनली मेमोरी कहा जाता है। इन्हें रीड ओनली कहा जाता है। पावर जाने के बाद भी इन चिप्स में इंफॉर्मेशन वैसी की वैसी रहती है। देखिए रोम में क्या होता है कि जो इन्फॉर्मेशन है वो गायब हो जाती है क्योंकि वह एक वोलाटाइल होती है, और ये क्या होती है, नॉन वोलाटाइल होती है, यानी कि इसमें अगर कोई चीज़ अगर हम एक बार फीड कर दें तो वह हमेशा बनी रहेगी। अब हम जानते हैं कि इसका डेटा कैसे हम इरेज कर सकते हैं, तो वही है हमारे प्रकार है। तो पी रोम प्रोग्रामेबल रोम, इनमें डाटा स्थायी रूप से स्टोर होता है जिसे बाद में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। E P ROM, erasable P ROM, इसमें डाटा स्थायी रूप से स्टोर होता है। इसमें स्टोर सूचना को अल्ट्रावायलेट प्रकाश के माध्यम से परिवर्तित किया जा सकता है, यानी ई पी रोम में हम अल्ट्रावायलेट के प्रकाश के माध्यम से डाटा को बाद में चेंज कर सकते हैं। E E P ROM, electrically erasable P ROM, information can be use change electric current. Electric current की वजह से सिग्नल की मशीनों में करके इसको हम इलेक्ट्रिक से चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होगा सीआरटी निम्न में से किसका भाग है? तो बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, ओ एम एक्स है, ओ सी आर है, वी डी ओ, एम आई सी आर। तो इसके बारे में भी हम आपको पाँच सेकंड का टाइम देते हैं, जैसा कि हर क्वेश्चन में आपको पाँच सेकंड का टाइम मिलता है। आप तब तक सोच सकते हैं जल्दी से जल्दी, और आपका टाइम हो गया, अब ये खत्म। अब इसका आंसर होगा सी, यानी कि वी डी यू. तो ये वी डी यू क्या होता है इसको भी हम जान लेते हैं। तो वी डी यू का मतलब होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। मॉनिटर, अब पहले बात करते हैं कि ये जो मॉनिटर है, मॉनिटर एक प्रकार का हमारा क्या है, आउटपुट डिवाइस है। इसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहा जाता है। यह आउटपुट को अपनी स्क्रीन पर सॉफ्ट कॉपी के रूप में प्रदर्शित करता है। टाइप्स ऑफ मॉनिटर, मॉनिटर कितने प्रकार के होते हैं? तो मॉनिटर सीआरटी होती हैं। सबसे पहले क्या आया करती थी, सीआरटी आया करती थी, बड़ी बड़ी सी होती करती थी, और ये बिजली ज़्यादा खर्च किया करती थी, इसलिए इनको बिजली की बचत करनी है तो इसलिए उनको बंद करके टीएफटी को लाया गया। तो टीएफटी में क्या था कि टीएफटी में वोल्टेज तो कम हो गया, लेकिन पिक्चर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आ पा रही थी, इसलिए फिर हमें एलसीडी लाई गई। और एलसीडी में भी एलसीडी में भी वोल्टेज थोड़ा सा एलईडी के माध्यम से ज़्यादा खर्च कर रही थी। और एलईडी सबसे कम वोल्टेज और सबसे अच्छी क्वालिटी की एलईडी आती है। आज के जो मॉनिटर आप लेने जाएंगे तो उसमें लिखा होता है कि ये टीएफटी है कि एलसीडी है और एलईडी है। टीएफटी इन दोनों की तुलना में सस्ती ज़्यादा होती है और एलईडी महंगी होती है। और एलईडी की जो पिक्चर क्वालिटी होती है इन चारों में सबसे अच्छी होती है। अच्छी सीआरटी में भी होती है, लेकिन सीआरटी की समस्या ये थी कि ये बिजली ज़्यादा खर्च करती है।